Hungary का national directorate for alien policing या इमिग्रेशन डिपार्टमेंट रेजिडेंस परमिट की कोई नई एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं करेगा। ये जो नोटिफिकेशन है, ये जो नोटिस है, ये आ चुका है इमिग्रेशन की वेबसाइट पे। इमिग्रेशन जिसको एक्चुअली हंगेरियन ऑफिशियल लैंग्वेज में national directorate for alien policing बोला जाता है, उनकी वेबसाइट पे 22 तारीख को ये नोटिस आ चुका है कि 1 जनवरी 2024 से लेके 29 फरवरी 2024 तक कोई भी रेजिडेंस परमिट की नई एप्लीकेशन नहीं ली जाएगी। तो ये मेन announcement है और इनफैक्ट मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन में लिंक भी शेयर कर रहा हूँ जिस पे आप ये ऑफिशियल नोटिस देख सकते हैं और मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आपको ये पढ़ना भी चाहिए। वैसे मैंने जो हमारा कम्युनिटी पेज है हमारे यूट्यूब चैनल का, उसमें भी इस नोटिस का स्क्रीनशॉट शेयर किया है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इस जो नोटिस के या इस डिसीजन के क्या मायने हैं। देखिए, पहला है कि कोई भी नई एप्लीकेशन रेजिडेंस परमिट की नहीं एक्सेप्ट की जाएगी जनवरी एक 2024 से लेके फरवरी 29 2024 तक। एक्सेप्शन है अगर कोई रेजिडेंस परमिट हंगेरी के राष्ट्रीय हितों में हो या नेशनल इंटरेस्ट में हो तो तभी एक्सेप्ट किया जाएगा। कोई भी रेजिडेंस परमिट की एप्लीकेशन नहीं एक्सेप्ट होगी, कोई भी पीआर की एप्लीकेशन नहीं एक्सेप्ट होगी, कोई भी रेजिडेंस परमिट जो कन्वर्जन के लिए हो, फॉर एग्जांपल स्टूडेंट से वर्क के लिए, वो नहीं एक्सेप्ट होगी। तो कोई नई एप्लीकेशन नहीं एक्सेप्ट होंगी, पहली चीज़। दूसरा चीज़ ये है कि ऐसी एप्लीकेशंस जो 1 जनवरी 2024 से पहले एक्सेप्ट हो गई हैं, उनकी प्रोसेसिंग भी नहीं की जाएगी इस पीरियड के दौरान। यानी जो एप्लीकेशंस मतलब सबमिट हो चुकी हैं 1 जनवरी 2024 तक, उनकी प्रोसेसिंग भी रोक दी जाएगी। अब देखिए, अगर उनकी प्रोसेसिंग रोक दी जाती है तो मैं कह सकता हूँ कि जो आपका Visa Process है उसमें 2-3 महीने का डिले होगा। और अगर आपको कोई नए डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए कहा जाता है तो वो आप ईमेल के ज़रिए सबमिट कर सकते हैं। अब जहाँ तक बात है कि क्या एम्बेसीज इस दौरान एप्लीकेशन एक्सेप्ट करेंगी, देखिए होता क्या है, हंगेरी के डी वीज़ा की एप्लीकेशन, जिसे रेजिडेंस परमिट एप्लीकेशन भी बोला जाता है, वो आमतौर पे एप्लीकेशन को एम्बेसी रिसीव करने के बाद प्रोसेसिंग के लिए हंगेरी में लोकल इमिग्रेशन को भेज देती हैं। तो ऐसा हो सकता है कि जो एम्बेसीज़ हैं वो डी वीज़ा की एप्लीकेशंस को एक्सेप्ट करना बंद कर दें। इनफैक्ट हमारे एक सब्सक्राइबर ने मुझे बताया भी था कि उन्होंने ईमेल भेजी थी मुंबई में हंगेरियन कॉन्सुलेट को, और हंगेरियन कॉन्सुलेट ने ये कहा कि जो अ, मतलब एप्लीकेशन एक्सेप्ट करने का प्रोसेस है डी वीज़ा का, वो टेम्परेरीली सस्पेंडेड है। लेकिन इस पे क्या होता है ये देखना पड़ेगा। मैं इनफैक्ट आपको अपडेट करता रहूँगा। और ये भी देखते हैं कि जो इंडिविजुअल एम्बेसीज़ हैं, फॉर एग्जांपल हंगेरी की एम्बेसी दिल्ली में, या जो हंगेरियन कॉन्सुलेट है मुंबई में, या हंगरी की जो एम्बेसी है इस्लामाबाद में, या जो हंगरी की एम्बेसी है अबू धाबी में, वो क्या नोटिफिकेशन डालती है अपनी वेबसाइट पे। तो बेसिकली अब ये ऑफिशियल भी हो चुका है। मुझे लगता है इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि जो आपका प्रोसेस है वो दो महीने डिले होगा। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे इमिग्रेशन प्रोसेस बंद हो रहा है, ये टेम्परेरी चीज़ है, वर्कर्स की ज़रूरत है। और इमिग्रेशन लॉ में क्या-क्या चेंजेस आए हैं, क्या फ़ायदा होगा आपको, क्या नुकसान होगा, इसमें मैं आपको रेगुलर बेसिस पे अपडेट देता रहूँगा। अगर बाय चांस आपने फॉर एग्जांपल आपने अपना प्रोसेस शुरू करवाया हुआ है अपने एजेंट के थ्रू, तो उस पर कोई असर नहीं पड़ेगा, लेबर ऑफिस नहीं बंद हो रहा है, कंपनीज़ नहीं बंद हो रही हैं। और अगर आपकी एप्लीकेशन पिछले कुछ महीनों से प्रोसेस हो रही थी तो हो सकता है मतलब इसी साल में उस पर डिसीजन आ जाए। तो मैं कहूँगा कोई पैनिक करने की बात नहीं है और दो महीने कोई बहुत बड़ा पीरियड भी नहीं है। तो मैं कहूँगा पेशेंस रखें और आने वाले टाइम में जो हंगेरी के Work Permit का प्रोसेस है, ये कहा जा रहा है कि ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। अगर आपके कोई सवाल है तो आप कमेंट ज़रूर करिए। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you very much.